जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं national seeds corporation limited यानी कि NSCL bharti 2020 के बारे में, जो कि रिसेंटली जारी की गई है और जिसमें कि All India से फ्रेशर कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर पहले आप थोड़ा शॉर्ट में जान लीजिए, फिर मैं आपको प्रत्येक जानकारी इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से कंफर्म कराऊंगा। तो नेम ऑफ the organisation आप लोग जान चुके हो, जो कि आपका national seeds corporation limited है। इसको शॉर्ट फॉर्म के अंदर NSCL बोलते हैं और हिंदी में इसको राष्ट्रीय बीज निगम लिमिटेड बोलते हैं। जॉब टाइप की अगर बात करें तो ये भर्ती सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आती है। जॉब नेम यहाँ पर आपके काफ़ी सारे यानी कि काफ़ी पदों पर ये भर्ती निकाली है, जिसमें आप यहाँ पर नेम चेक कर सकते हो, जैसे कि असिस्टेंट मैनेजमेंट ट्रेनी यानी कि MT, senior trainee, diploma trainee, trainee and trainee mate, ये इसके अंदर पद निकाले हैं। टोटल वैकेंसी सभी पदों को मिलाकर के 220 है और जॉब लोकेशन आपकी अक्रॉस इंडिया रहने वाली है। साथ ही अक्रॉस इंडिया यानी कि पूरे भारत से आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हो। नोटिफिकेशन रिलीज डेट आपकी 7 जुलाई 2020 है और आवेदन करने की अंतिम तिथि अभी ऑफिशियली अनाउंस नहीं की गई है। जैसे ही आएगी फॉर्म फिलअप की डेट और आपकी फॉर्म भरने की अंतिम तिथि, तो मैं आपके लिए तुरंत वीडियो फॉर्म फिलअप की बनाने वाला हूं और उसी में मैं आपको बताऊंगा कि कब तक आप फॉर्म को भर पाओगे। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी इंडिया सीड्स डॉट कॉम है। अब चलिए इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में भी यहाँ से जानकारी जान लेते हैं, बट उसके पहले आप यहाँ पर पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल देख लीजिए कि किस पोस्ट के लिए कितने पद निकाले हैं। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पद आपके ट्रेनी के लिए 112 है और सैलरी आपको यहाँ पर बताई जा रही है कि किस पोस्ट के लिए एग्जैक्टली क्या सैलरी आपको दी जाएगी। इसी प्रकार से क्वालिफिकेशन की जानकारी भी आप देख लीजिए कि किस पोस्ट पर आवेदन करने के लिए एग्जैक्टली आपसे क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है। अभी भी आप यहाँ पर थोड़ा शॉर्ट में देख पा रहे हो, बाकी डिटेल्ड में जानकारी मैं आपको आगे ऑफिशियल नोटिफिकेशन से देने वाला हूँ। एज लिमिट यहाँ पर आपके असिस्टेंट के लिए मैक्सिमम 30 साल है, MT senior diploma trainee and trainee के लिए 27 साल है, ट्रेनी मेट के लिए 25 है और इसके अलावा गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग SC ST candidate को 5 साल की छूट और ओबीसी को 3 साल की छूट दी जाएगी। सिलेक्शन दोस्तों यहाँ पर आपका computer based test interview only for MT, यानी कि इंटरव्यू जो यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट और इंटरव्यू है ये केवल एमटी पोस्ट के लिए होगा and skill test except MT. MT की पोस्ट को छोड़ करके आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और स्किल टेस्ट होगा। मोड ऑफ एप्लीकेशन आपका ऑनलाइन रहेगा और एप्लीकेशन फीस फी, फी की अगर बात करें तो आवेदन करने के लिए E W S O B C ex serviceman candidate को यहाँ पर पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है और S C S T P W D candidate को कोई भी फीस पे करने की आवश्यकता नहीं है। इसी के साथ पाँच सौ रुपये के अलावा आपको प्रोसेसिंग फ़ी और जो आपकी अन्य चार्ज लगता है जो कि जीएसटी है वो आपको फीस के साथ देनी होगी। अब चलिए इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर चलते हैं। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप यहाँ पर करियर सेक्शन के अंदर देख सकते हो कि इस जॉब के बारे में अनाउंसमेंट यहाँ पर किया गया है।
जैसे ही आपका आप इसका डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट ओपन करते हो तो आपके सामने ये एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा। अब यहाँ से मैं आपको सभी जानकारी कंफर्म कर देता हूँ। दोस्तों आपका सवाल ये भी हो कि क्या ये भर्ती कॉन्ट्रैक्ट बेस है या फिर परमानेंट है, तो यहाँ पर कोई भी ऐसी जानकारी नहीं दी जा रही कि आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल है या फिर परमानेंट है। बट अगर मैं बात करूँ तो ये भर्ती आपकी परमानेंट होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर from Indian national for filling up the following post on direct recruitment basis, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस रहेगा जो कि आपकी नियुक्ति की जाएगी corporate office New Delhi regional area office and farms located all over India. Basically New Delhi के अंदर आपकी पोस्टिंग होगी रीजनल एरिया ऑफिस के अंदर, और इसके अलावा जितने भी All India के अंदर N S C L N S C L के फार्म्स है वहाँ पर आपकी पोस्टिंग की जाएगी। बेसिकली ये भर्ती आपकी परमानेंट ही होने वाली है। अब आपको यहाँ पर नीचे पोस्ट के नाम देखने को मिलेगी और जानने को मिलेगा कि कौन सी पोस्ट किस डिपार्टमेंट के अंदर निकाली है या फिर किस डिसिप्लिन के अंदर निकाली है और उसके जो पद निकाले हैं वो किस कैंडिडेट के लिए कितने हैं। जैसे कि फ्रेश के लिए यहाँ पर आपको एक कॉलम दिया जा रहा है, बैकलॉग का दिया जा रहा है, तो आपको चेक कर लेना है कि फ्रेश के लिए कितने पद है और बैकलॉग के लिए कितने पद है। इस पीडीएफ में आपको ये सब जानकारी जानने को पूरी मिल रही है। साथ ही आपको यहाँ पर इसेंशियल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस के नीचे जानने को मिलेगा कि किस पोस्ट पर आवेदन करने के लिए एग्जैक्टली आपके पास क्या क्वालिफिकेशन मांगी है और उसमें आपके पास अगर किसी पोस्ट में एक्सपीरियंस मांगा है तो कितना एक्सपीरियंस मांगा है। बेसिकली अगर मैनेजमेंट ट्रेनिंग पोस्ट की बात करें तो उस पर आवेदन करने के लिए आपसे बीएससी जो कि horticulture plus MBA agriculture business management या फिर एमएससी, तो यहाँ पर आपको चेक कर लेना कि इनमें से किसी एक डिसिप्लिन के साथ आपके पास ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। साथ ही जो आपकी क्वालिफिकेशन है इसमें आपके कम से कम सिक्सटी परसेंटेज होने जरूरी है, तभी आप एलिजिबल हो पाओगे आवेदन करने के लिए। अब यहाँ पर आपको इसी प्रकार से सभी उन डिसिप्लिन के की क्वालिफिकेशन चेक कर लेनी है जिन जिन डिसिप्लिन पर ये पद आपके निकाले गए हैं। तो यहाँ से मैं इस वीडियो को स्क्रॉल कर दे रहा हूँ ताकि आप अच्छे से अपनी क्वालिफिकेशन मैच कर लें और जान लें कि आपकी क्वालिफिकेशन इनमें से किस पोस्ट के साथ मैच होती है। अब यहाँ पर जो आपकी ट्रेनी टेक्नीशियन डीजल मैकेनिक की है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि इनके लिए ये पद निकाली है ट्रेनी टेक्नीशियन की, और आपको वैकेंसी डिटेल यहाँ पर दी जा रही है। इसके अलावा इस पर आवेदन करने के लिए आपसे ITI certificate in relevant trade, यानी कि आवेदन करने के लिए इसमें आपसे आईटीआई की योग्यता मांगी जो कि एनसीवीटी के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए, और आपकी जो आईटीआई है उसमें आपके कम से कम सिक्सटी परसेंटेज होने ज़रूरी है और वो आईटीआई आपकी इनमें से किसी एक ट्रेड के साथ होनी चाहिए। साथ ही यहाँ पर अप्रेंटिसशिप भी मांगी है, यानी कि आपके पास आईटीआई भी होनी चाहिए और आपके साथ आपके पास अप्रेंटिसशिप ट्रेड में सॉरी अप्रेंटिसशिप भी होनी चाहिए इनमें से किसी एक ट्रेड के अंदर जो कि यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो आपने जानकारी यहाँ से कंफर्म कर लिया। नीचे आपको सैलरी की जानकारी कंफर्म करने को मिलेगी कि किस पोस्ट पर आपको एग्जैक्टली क्या सैलरी दी जाएगी। फिर यहाँ पर आपकी एज लिमिट आती है, आपको यहाँ पर पोस्ट वाइज एज लिमिट जानने को मिल पा रही है। और इसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया गवर्नमेंट रूल्स के according S C S T candidate को पाँच साल की छूट और ओबीसी यानी कि other backward class non creamy layer के लिए तीन साल की छूट यहाँ पर रखी गई है।
Selection process selection process shortly मैं आपको बता चुका हूँ, बट डिटेल्ड में अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए एग्जाम पैटर्न एंड सिलेबस के बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊँ और साथ ही आपके लिए मॉडल क्वेश्चन पेपर भी लेकर के आऊँ, तो उसके बारे में भी आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हो या कह सकते हो कि सर हमें सिलेबस के बारे में एक अलग से वीडियो चाहिए, तो मैं उसके लिए भी वीडियो बना दूंगा। अब यहाँ पर अप्लाई आपका ऑनलाइन किया जाएगा, बट जैसा कि मैंने आपको बताया कि अप्लाई लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। जैसे लिंक एक्टिवेट होगा या लास्ट डेट आएगी तो मैं आपको टाइम टू टाइम बता दूंगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इस भर्ती का प्रत्येक अपडेट मिले और कोई भी जानकारी इस भर्ती से जुड़ी हुई आपसे मिस ना हो, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। एप्लीकेशन फ़ीस भी मैं यहाँ से आपको कंफर्म कर देता हूँ। ये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है, आप देख सकते हो पाँच सौ रुपये फ़ीस। साथ ही आपको पाँच सौ रुपये के ऊपर जो प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग फ़ीस होती है वो देनी होगी और जीएसटी चार्ज जो होता है वो भी देना होगा। इसके अलावा जो पेमेंट गेटवे चार्ज है वो भी आपको देना होगा। तो ये सब चार्ज आपको पाँच सौ रुपये के अलावा देने हैं। Commencement of online registration of application by candidate will be notified on S C L N S C L website, यानी कि वेबसाइट के ऊपर आपको नोटिफाई किया जाएगा। और अभी अनुमानित तौर पर अगर एग्जाम डेट की बात करें तो अगस्त 2020 रखी गई है। मे बी अगस्त में तो नहीं हो पाएगा क्योंकि अभी जुलाई चल रही है। इसका मतलब ये कि आने वाले एक दो दिन के अंदर आपका अप्लाई लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और जैसे ही आपका फॉर्म का जो टाइम है वो ख़त्म होगा उसके तुरंत बाद पंद्रह बीस दिन के बाद आपका जो एग्ज़ाम डेट है वो आ जाएगी। तो दोस्तों बस यही थी आपकी NSCL latest recruitment 2020 के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये सब जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल gyandev host को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।